यह विडियो भारत के सबसे प्रसिद 90 Days English Speaking Course से ली गई है अधिक जानकारी के लिए विजिट करिए www.spokenenglish.guru हाई गाईज दिस है अधित्यय फ्राम Spoken English Guru आप सभी का स्वागत है Conjunctions की आज की इस Practice Exercise में बहुत ही important वीडियो है बहुत कुछ आपको सीखने को मिलने वाला है तो ध्यान से वीडियो का इन तक देखना है तो आईए शुरुआत करते हैं उसके आते ही सब हसने लगे ध्यान से सोचिए कि यहाँ पर कौन सा Conjunction यूज होगा उसके आते ही यानि कि जैसे ही वो आया सब हसने लगे तो sentence को पकड़ना भी है कि यह किस तरह से बन सकता है जैसे ही के लिए जो Conjunction हम यूज करते हैं वो होता है as soon as as soon as जैसे ही वो आया Past Indefinite Tense में he came क्या हुआ फिर सब हसने लगे सब हसने लगे यानि कि सबने हसना शुरू कर दिया तो सबने शुरू कर दिया Subject है सब All शुरू कर दिया Past Indefinite Tense में आया गया उठा बैठा रोया सोया शुरू कर दिया शुरू करना को start कहते हैं उसकी second form का use होगा started और आप जानते हैं कि start के बाद जो भी verb आती है object में उसकी ing form का use किया जाता है यहाँ पर object में कौन सी verb आ रही है हसना हसने को laugh कहते हैं उसकी ing form laughing अब देखिए पूरा sentence क्या बन गया As soon as he came जैसे ही वो आया All started laughing सबने हसना शुरू कर दिया यानि सब हसने लगे अच्छा यहाँ पर हम as soon as की जगह पर the moment भी कह सकते हैं जब भी किसी sentence में जैसे ही के लिए आप as soon as का use करते हैं उसकी जगह पर आप the moment का भी use कर सकते हैं The moment he came जैसे ही वो आया All started laughing Next sentence चाहे वो बैठे या न बैठे मैं तो बैठूंगा जब भी किसी sentence में चाहे ये हो या न न ओ चाहे वो आये या न आये चाहे मैं जाऊं या न जाऊं चाहे वो मेरे घर आए या मैं उसके घर जाऊं ये चाहे और या ऐसा जब भी आप देखें तो तुरंत आपको ध्यानाना चाहिए weather or और हमेशा याद रखिए whether के साथ वाला जो भी clause होगा जैसे यहाँ पर है चाहे वो बैठे या ना बैठे ये जो पूरा clause है ये हमेशा present indefinite tense में ही बनता है तो इस sentence को कैसे बनाए? इसी तरह का एक और sentence चाहे वो आये या ना आये मैं तो दिल्ली निकल जाऊंगा अच्छा बाजाते हैं next sentence पे न वो आया न मैं गया न वो आया न जाया न जाया मैं गया जब भी आप ऐसा sentence देखें न ये हुआ न वो हुआ न उसने कहा न मैंने कहा न वो आया न मैं गया ऐसे sentences में हमेशा neither nor का combination यूज होता है पहले वाले न न निगेशन की case में neither neither के बाद वो आया he came दूसरे वाले न के लिए यानि निगेशन के लिए nor मैं गया I went neither he came nor I went न मैंने देखा न किसी और को देखने दिया न मैंने देखा क्योंकि जब भी किसी sentence में हम किसी दूसरे वेक्ति को किसी काम को करने देते हैं या नहीं करने देते हैं तो ऐसे में let का use होता है let की videos में बताया आपको next sentence मैं यही तो कर रहा हूं मैं यही तो कर रहा हूं बोलने में तो इस sentence को ऐसे बना सकते हैं, I am doing the same thing, I am doing, मैं कर रहा हूँ, the same thing, same चीज़ कर रहा हूँ, लेकिन यही तो, इसके लिए conjunction use होता है, that's what, that's what, यही तो मैं कर रहा हूँ, I am doing, that's what I am doing, जैसे मैं कहूं, मैं तुम्हें यही तो बता रहा हूँ, यही तो, that's what, मैं what I am telling you, बोलने में तो मैं ऐसे भी कह सकता हूँ, I am telling you the same thing, मैं आपको same चीज़ बता रहा हूँ, मतलब मैं आपको यही बता रहा हूँ, next, भले ही वो कोई भी हो, मैं अपने सिधानतों से समझोता नहीं करता, भले ही के लिए हम कौन सा conjunction use करते हैं, even if, even if he is anyone, भले ही वो होता नहीं करता, I don't compromise, किस चीज़ के साथ, अपने सिधानतों के साथ, with my principles, अचा, conjunctions की वीडियो में मैंने आपको बताया था, कि भले ही के लिए, आप even if के साथ साथ, even though का भी use कर सकते हैं, आप कह सकते हैं, even though he is anyone, I don't compromise with my principles, next sentence, उसके बारे में भले ही तुम कुछ भी कहो पर उसे मुझसे बहतर कोई नहीं जानता, आप बनाने का ट्राय करिए इस sentence को, वीडियो को आप पॉस कर सकते हैं, सोच सकते हैं, थोड़ा सोचिए, यहाँ पर आ रहा है भले ही, भले ही के लिए मैंने जैसे आपको बताया, even if का आप यूस कर सकते हैं, even if तुम कुछ भी क रहो, you say anything उसके बारे में, about him, पर, but, कोई नहीं जानता, nobody knows, उसे, him, मुझसे बहतर, better than, I know, अच्छा आप यहाँ पर देख रहे हैं, better than, better मतलब बहतर, than का यूस करते हैं आप जब आप comparison करते हैं, I know, मैं जानता हूँ, मतलब कोई भी उसे उतना अच्छे से नहीं जानता जितना मैं जानता हूँ, यह है sentence का sense, उसने एक शब्द तक नहीं बोला, अगर sentence में तक नहीं होता, उसने एक शब्द नहीं बोला, उसने नहीं बोला he didn't speak, एक शब्द, a word लेकिन मैंने क्या का, एक शब्द तक, तो तक के लिए हम क्या कहते हैं, even, एक शब्द तक, यानि even a word, he didn't speak even a word मैंने तुम्हे पूछा तक नहीं कि तुम कैसे हो यहाँ पर भी तक आ गया, तक के लिए हम even का use करेंगे लेकिन इस sentence को बनाएंगे कैसे यह देख लेते हैं मान लीजिए कि यहाँ पर तक नहीं है और यह sentence सिर्फ इतना है, मैंने तुम्हे नहीं पूछा तो past indefinite tense का sentence बना, कैसे बोलूँगा I didn't ask you अब जब मैंने का पूछा तक नहीं, पूछा तक तो पूछने से तुरंत पहले, ask से तुरंत पहले even का use हो जाएगा हिंदी में हम कहे रहे हैं, पूछा तक, पूछा के बाद तक और English में ask से तुरंत पहले even I didn't even ask you अब आगे का sentence बनाते हैं की, की के लिए आप जनरली जानते हैं, that का use करते हैं तुम कैसे हो, अगर यह कोई question होता तो आप पूछते, how are you लेकिन अगर आप इस sentence को देखें तो इस sentence में कोई question नहीं पूछा गया है मैं आप से पूछ तोड़ी रहा हूँ कुछ मैं तो आपको बता रहा हूँ कि मैंने तुम्हें पूछा तक नहीं कि तुम कैसे हो मैं तो बता रहा हूँ, मैं पूछ नहीं रहा हूँ ऐसे में are का use, you से पहले नहीं, बलकि you के बाद होगा तो अब ये sentence क्या होगे आपके सामने I didn't even ask you that how you are अभी भी ये sentence सही नहीं है, क्यों नहीं है क्योंकि जब भी आप कभी ऐसा देखें की, की के लिए आप that कहते है that के बाद अगर कोई भी clause आपका हो, जैसे यहाँ पर है तुम कैसे हो और उस clause की शुरुवात किसी WH family member से हो रही हो, जैसे यहाँ पर हो रही है how से तो अगर किसी भी WH family का member होता, चाहे what, where, how, when, whom, who, कोई भी हो आप उससे तुरंथ पहले that का use नहीं करते हैं, हटा देते हैं that को तो यहाँ पर मैं that को हटा देता हूँ, I didn't even ask you how you are क्या यह sentence अब बिल्कुल सही है, अभी भी यह sentence सही नहीं है, ऐसा क्यों, क्योंकि देखिए यह जो बात है मैंने तुम्हें पूछा तक नहीं, यह बीते कल की बात है, क्योंकि मैंने तुम्हें पूछा, बीते कल की बात हो रही है ऐसे में की के बाद का जो sentence clause है, वो भी past में बनेगा, present में नहीं और यहां पर मैंने are का use किया है जो कि present की verb है, तो past में हमें use करना होगा, you के साथ past में कौन सी verb use होती है, were, I didn't even ask you how you were, actual में इस तरह से sentence को बनाया जाएगा, मान लिजिए इसी तरह का एक sentence ले लेता हूँ, मुझे पता तक नहीं था कि वो कहा है, मुझे पता तक नहीं था, I didn't even know की, की के लिए आप that का use नहीं करेंगे, क्यों नहीं करेंगे, क्योंकि यहां पर आ रहा है कहा, कहा के लिए आप where का use करेंगे, यह एक WH family का member है, अब मान लिजिए यह जो है वो कहा है, सिर्फ इतना ही होता पूरा sentence, तो कैसे बनाते आप, where is he, लेकिन आप जान रहे हैं कि यहां पर यह question नहीं है, बलकि मैं तो बता रहा हूँ कि वो कहा है, मुझे नहीं पता था, तो ऐसे में is का use he के बाद होगा, where he is, लेकिन चुकि यह sentence past में है, मुझे पता तक नहीं था, ऐसे में is नहीं, क्या use करेंगे he के साथ, was, I didn't even know where he was, चलिए आगे बढ़ते हैं, हमने अभी तक किसी को नहीं बुलाया है, हमने किसी को नहीं बुलाया, we have not called anyone, अभी तक, yet, और आपकी knowledge के लिए बता दू, कि अभी तक के लिए आप as yet भी कह सकते हैं, so far भी कह सकते हैं, by now कह सकते हैं, till now भी कह सकते हैं, वो अभी भी बुरे दौर से गुजर रहा है, मान दीजिए यहाँ पर अभी भी नहीं होता, वो बुरे दौर से गुजर रहा है, he is going through a bad phase, जब मैंने कहा अभी भी, तो मैं क्या यूजर कर लूँगा, still, he is still going through a bad phase, अब आजाते हैं next sentence पे, अपने दोस्तों का साथ दो, ऐसा न हो कि जरूरत पढ़ने पर वो तुम्हारा साथ न दे, अपने दोस्तों का साथ दो, help your friends, help या support भी कह सकते हैं, और लेस्ट के बाद जो भी sentence पाट आता है, जो भी clause आता है, उसमें हमेशा modal verb should का यूजर किया जाता है, तो लेस्ट के बाद का clause क्या है, जरूरत पढ़ने पर वो तुम्हारा साथ न दे, वो एक से जादा हैं, they should not help you, वो आपका साथ न दे, जरूरत पढ़ने पर in need, तो ये पूरा sentence क्या बन गया, help your friends, lest they should not help you in need, next sentence, जब तक वो मेरे पैसे वापस नहीं करता, मैं उसे नहीं छोडने वाला, जब तक के लिए, till का use कर सकता हूँ, till, वो मेरे पैसे वापस नहीं करता, present in definite tense का negative sentence, he does not return my money, मैं उसे नहीं छोडने वाला, I am not going to spare him, छोडने को यह तो leave कहते हैं, लेकिन मैंने आपको एक वीडियो में बताये भी था, कि leave और spare में क्या फरक होता है, जब आप किसी को ऐसा कहते हैं, कि मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, मैं उसे नहीं छोडने वाला, इसके लिए spare word का use करते हैं, अच्छा तो यह पूरा sentence हो गया, till he does not return my money, I am not going to spare him, और आपकी knowledge के लिए बता देता हूं, going to की जगह पे generally conversations में, gonna word का use कर लिया जाता है, और यहाँ पर आपको ध्यान रहे, कि till की जगह पे आप till the time भी कह सकते हैं, दोनों का एक ही मतलब निकलता है, till the time he does not return my money, I am not gonna spare him, अच्छा अब इस sentence में थोड़ा सा एक चीज़ और देख लेते हैं, यहाँ पर आप देख रहे हैं, जब तक हो मेरे पैसे वापिस नहीं करता, जब तक नहीं, जब तक नहीं के लिए मैं until का यूज कर सकता हूं, तो बाकी का क्या clause बचा, वो मेरे पैसे वापिस करता, तो यह अब negative नहीं न, he returns my money, तो जो until है, till का negative है, until he returns my money, जब तक वो मेरे पैसे वापिस नहीं करता, I am not going to spare him, next sentence, मैंने ये किताब खोली ही थी, कि मुझे अपना बच्पन याद आ गया, जब भी आपके सामने ऐसा कोई sentence आये, कि मैंने ये किया ही था कि ऐसा हो गया, मैंने आपके बारे में सोचा ही था कि आपने call कर दी, मैंने उसे देखा ही था कि उसने मुझे से कुछ पूछ लिया, इस तरह के sentences को no sooner के साथ advance English में बनाया जाता है, कैसे, मैंने एक किताब खोली ही थी, यानि कि किसी काम को किया ही था, आया था, गया था, उठा था, बैठा था, रोया था, सोया था, हसा था, जागा था, यह तो past perfect में होता है, वहाँ पर head का यूज किया जाता है, तो यहाँ पर भी head का यूज किया जाएगा, no sooner had I opened the book, कि मुझे अपना बच्पन याद आ गया, ऐसे में याद रहे, no sooner के बाद आप दूसरे क्लॉस की शुरुवाद then से करते हैं, यह ती एच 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 नहीं है, यह ती एच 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 हैं है, जिसका यूज आप comparison के लिए करते हैं, मुझे अपना बच्पन याद आ गया, I remembered my childhood, तो यह पूरा सेंटेंस क्या बना, no sooner had I opened the book, then I remembered my childhood, इसी तरह का एक सेंटेंस, मैंने तुम्हे कॉल की ही थी, कि तुम मेरे घर पहुँच गए, no sooner had I called you, then you reached my home, no sooner had I called you, then you reached my home, next सेंटेंस, वो मुझसे बात करने लगा, मानो मुझे पहले से जानता हो, वो मुझसे बात करने लगा, यानि उसने मुझसे बात करना शुरू कर दिया, he started talking to me, मानो, मानो के लिए कौन सा conjunction यूज होता है, as if, as if, वो मुझे पहले से जानता हो, अब चुकि यह बात हुई है, past में, वो मुझसे बात करने लगा, ये बीते कल की बात हो रही है, इसलिए जो आगे का clause भी हो, past में तो बनेगा, he knew me beforehand, तो जो ये पूरा sentence है, वो मुझसे बात करने लगा, मानो, मुझे पहले से जानता हो, he started talking to me, as if he knew me beforehand, इस तरह से बनेगा, यहाँ पर आपकी knowledge के लिए बता दूँ, अगर मैं इस sentence को ऐसे बोलता, वो मुझसे बात करने लगा, जैसे की मुझे पहले से जानता हो, जैसे की, या मानो, एक ही sense आ रहा है, इन दोनों के लिए as if का ये use करते हैं, और ये भी बता देता हूँ, कि as if की जगा पे आप as 2 का भी use कर सकते हैं, मैं इस sentence को ऐसे भी कह सकता हूँ, he started talking to me as though he knew me beforehand, चलिए next sentence में move करते हैं, यही तो मुझे हमेशा से नापसंद था, और नियती देखिए, आज मेरे पास ये करने के सिवाए, कोई चारा ही नहीं है, कितना interesting sentence है, थोड़ा लंबा सा लग रहा है आपको, बनेगा बड़े आराम से, that's what, यही तो, मुझे हमेशा से नापसंद था, यनि मैं हमेशा से इसे dislike करता था, I always dislike, और नियती देखिए, and see destiny, आज मेरे पास ये करने के सिवाए, कोई चारा ही नहीं है, मेरे पास कोई choice नहीं है, I have no choice, सिवाए किसके सिवाए ये करने के, but to do it, सिवाए के लिए भी but का use किया जाता है, conjunctions के वीडियो में बताया मैंने आपको, but एक ऐसा conjunction है, जिसका use तीन अलग-लग sense में होता है, एक तो sense होता है, एक पल को मुझे लगा, मानो मैं हीरो हूँ, उसने मेरा स्वागत किया, he welcomed me, past indefinite tense में ही sentence, इस तरह, यानि इस तरह से, in such a way, ये conjunction clause use होगा, कि that, एक पल को मुझे लगा, यानि एक पल के लिए मैंने महसूस किया, for a moment I felt, मानो मैं हीरो हूँ, मानो के लिए भी थोड़ी देर पहले बताया आपको, as if, अच्छा अगर आपको सिर्फ इतना कहना होता, मैं हीरो हूँ, तो तो आप कह देते, I am a hero, लेकिन ये sentence, past में बोला जा रहा है, उसने इस तरह मेरा स्वागत किया, बीते कल में, तो यहाँ पर M नहीं आएगा, क्या आएगा, was, I was a hero, तो यह पूरा sentence क्या है, He welcomed me in such a way, that for a moment I felt as if I was a hero, और दूसरी बात, अगर आप में से किसी के मन में बात आ रही हो, मुझे लगा, लगने को seem भी तो कहते हैं, तो यहाँ पर I felt, मैंने महसूस किया, मुझे लगा, इसके लिए आप ऐसे भी कह सकते हैं, It seemed to me, for a moment, It seemed to me as if I was a hero, अब आजाते हैं next sentence पे, सही पता लिखो, कहीं ऐसा नहो की, कूरियर कहीं और चला जाए, सही पता लिखो, write the correct address, कहीं ऐसा नहो की, इसके लिए नहीं थोड़ी दिर पहले, आपको क्या बताया था, LAST, LAST, कूरियर कहीं और चला जाए, The courier should go somewhere else, मैंने आपको बताया था नहीं, कि LAST के बाद का, जो भी clause होता है, वहाँ पर should, modal verb का यूज किया जाता है, अब इसी तरह का एक और sentence देखते हैं, सही पता लिखो, ताकि कूरियर कहीं और न चला जाए, सही पता लिखो, write the correct address, ताकि, ताकि के लिए आप कौन सा conjunction यूज करते हैं, so that, कूरियर कहीं और न चला जाए, negative है नहीं पार, The courier does not go anywhere else, अब देखिए जब sentence negative है, तो मैंने कहा anywhere else, anywhere, तो generally negative sentence में आप anywhere कहते हैं, sentence अगर positive हो तो क्या कहते हैं, somewhere, जैसा कि आपने पिछले sentence में कहा, अब इसी तरह का एक और sentence, सही पता लिखो, नहीं तो courier कहीं और जा सकता है, अब यहाँ पर आगे हैं नहीं तो, सही पता लिखो, write the correct address, यह तो बिल्कुल वैसे ही बोलेंगे, नहीं तो, नहीं तो या वर्ना, इनके लिए क्या यूज़ करते हैं, कौन सा conjunction यूज़ करते हैं, otherwise, otherwise, courier कहीं और जा सकता है, the courier may go somewhere else, सकता है, possibility की बात हो रहे हैं, यह तो, में का यूज़ कर लिया, में की जगह could भी कह सकता हूँ, might भी कह सकता हूँ, और यहाँ पर आपकी knowledge के लिए बता दूँ, कि otherwise की जगह पर आप और else भी कह सकते हैं, यह बात भी conjunctions के वीडियो में हलकी मैं आपको बताईए, तो कुल मिलाकर आपने देखा कि आपके सामने तीन sentence आए, सही पता लिखो कहीं ऐसा नहों की courier कहीं और चला जाए, सही पता लिखो ताकि courier कहीं और न चला जाए, सही पता लिखो नहीं तो कूरियर कहीं और जा सकता है अगर हम देखें तो इन तीनों सेंटेंस को थोड़ा-थोड़ा सा डिफरेंट वे में बोला गया है लगबग बात सेमी है लेकिन जब हिंदी में भी हम अलग बोलते हैं तो इंग्लिष में भी तो फिर अलग ही बोलेंगे तो जितनी अच्छी grammar आपको आती है उतना अच्छी आपकी English बोलने में भी हो जाती है लिखने के साथ साथ बोलने में भी तो फिलाल आज के लिए यहीं तक मुझे पूरी उमीद है आज के इस वीडियो से आपको कुछ तो नया सीखने को जरूर मिला होगा अगर आपको ये वीडियो लेक्षर पसंद आया हो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा कॉमेंट्स में बताईएगा कैसा लगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्षर में तब तक के लिए टेक केर गुडबाई